Hello friends, welcome in my channel S P T triple nine. This is Vikas और आज के इस लेक्चर में हम लोग एम एस एक्सेल का paste special option देखने वाले हैं। ये एम एस एक्सेल का बहुत ही खास ऑप्शन है। इसमें आपको कई तरह की नई टिप्स और ट्रिक्स सीखने को मिलेंगी जो आपकी वर्किंग को फास्ट और स्मार्ट बनाने वाला है। तो ये आपको Home Tab में ही मिल जाता है, Clipboard Group के अंदर जहां आप पेस्ट करते हैं वहीं इस पर क्लिक करेंगे तो ड्रॉप डाउन मेन्यू खुलता है जहां आपको paste special मिलेगा। तो एक तो नॉर्मल पेस्ट होता है जो आप कॉपी पेस्ट हमेशा की तरह करते आए हैं, और एक होता है paste special. तो इसके लिए एक डेटा शीट बना लेते हैं। जब आप किसी भी कंटेंट को यहाँ से कॉपी या कट करते हैं, जैसे हमने कॉपी किया, तो paste special में ये कई सारे ऑप्शन इनेबल हो जाते हैं। ये ऑप्शंस क्या हैं, इसके लिए हम ये paste special option पे क्लिक कर देते हैं तो यहाँ पे इनकी लिस्ट खुल करके आ जाती है। तो सबसे पहला ऑप्शन है ऑल। आपको पेस्ट करना है तो ऑल मतलब सब कुछ पेस्ट करना है। सब कुछ का मतलब क्या है, इस डेटा में फॉर्मेटिंग की गई है, साइज़ है, कॉलम का साइज़ है, इसके अलावा हो सकता है कमेंट लगी हो, कंडीशनल फॉर्मेटिंग, वैलिडेशन, बहुत सारी चीज़ें इसमें हो सकता है अप्लाई की गई हो। तो ऑल का मतलब होता है वो सारी चीज़ें यहाँ से कॉपी करके और जहाँ पेस्ट करेंगे आप वहाँ पेस्ट कर देगा। जैसे हम पेस्ट करते हैं तो जो नॉर्मल पेस्ट होता है वो ऑल बाय डिफ़ॉल्ट ऑल करता है। देखिए ऑल पे करते हैं तो ये सब कुछ कॉपी करके पेस्ट कर देता है। लेकिन अगर हमें इस डेटा में से कुछ पार्टिकुलर चीज़ें चाहिए, स्पेसिफिक चीज़ें चाहिए, तो वो हम यहाँ पे paste special में जाके बताते हैं कि हमें क्या चाहिए। जो आपने डेटा कॉपी किया है उसमें से सिर्फ फार्मूला चाहिए या वैल्यू चाहिए या फॉर्मेट्स चाहिए। जैसे हमने यहाँ पे फॉर्मेट क्लिक कर दिया तो ये सारी फॉर्मेटिंग दे देगा, डेटा नहीं आएगा। तो फॉर्मेटिंग में देखिए बॉर्डर भी आ गई है, कलर भी आ गया है। तो इस तरीके से हम फॉर्मेटिंग कॉपी पेस्ट कर सकते हैं। अब जैसे ये वाला डेटा हमने यहाँ पे कॉपी किया, इसको हमने सेलेक्ट करके अब यहाँ पे कर्सर रखते हैं, और अगर आप नॉर्मली पेस्ट करें यानी डायरेक्ट पेस्ट करें या फिर यहाँ स्पेशल में जाके ऑल करके करें, तो आप देखेंगे कि यहाँ पे बाय डिफ़ॉल्ट ये फार्मूला कॉपी कर लेता है। तो इसके कॉपी करने से क्या हुआ, ज़ीरो आया, क्योंकि इसमें फार्मूला क्या लगा है, अपने लेफ्ट के तीन सेल को ऐड करके दिखाना है, तो ये भी अपने लेफ्ट के तीन सेल को ऐड करेगा, तो फॉर्मूले के हिसाब से यहाँ ज़ीरो आ गया, क्योंकि इन सेल में जो फार्मूला लगा है उसको इसने पेस्ट किया है। तो बाय डिफ़ॉल्ट यही सेटिंग होती है कि वो फॉर्मूले के साथ पेस्ट करता है। ऐसे ही यहाँ पे जब आप जाएंगे तो आप फार्मूला पे क्लिक करेंगे तब भी यही होगा, फार्मूला पेस्ट कर देगा। हाँ, इसमें फॉर्मेटिंग नहीं आई हुई है क्योंकि ऑल करने का मतलब क्या था, ऑल के साथ सब कुछ आ गया, फार्मूला आ गया बाय डिफ़ॉल्ट। लेकिन फार्मूला करने से क्या हुआ कि फॉर्मेटिंग नहीं आई, सिर्फ फार्मूला कॉपी हुआ है, ओनली फार्मूला। ऐसे ही paste special में हम जाते हैं और कई बार हमें यहाँ से क्या चाहिए कि हमें फार्मूला नहीं चाहिए, सिर्फ वैल्यूज़ चाहिए ये वाली, तो हम वैल्यूज़ पे क्लिक कर देते हैं और ओके कर देते हैं, तो ये वैल्यूज़ दे देगा। इस बार देखिए फार्मूला कॉपी नहीं किया इसने और पेस्ट नहीं किया, यहाँ से वैल्यूज़ को कॉपी करके पेस्ट कराया है। ऐसे ही इस डेटा में अगर कमेंट्स लगी होंगी तो कमेंट्स को पेस्ट करा देगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं लिखा हुआ है, आपको कमेंट पेस्ट करनी है तो डेटा नहीं उठाएगा, इसमें जो कमेंट्स लगी होंगी वो पेस्ट कर देगा।
वैलिडेशन अगर लगा हुआ है, वैलिडेशन पेस्ट करना है तो वो पेस्ट कर देगा। ऑल यूजिंग सोर्स थीम, तो सब कुछ पेस्ट करना है सोर्स थीम के साथ, या फिर ऑल एक्सेप्ट बॉर्डर, मतलब क्या है कि सब कुछ पेस्ट करो लेकिन बॉर्डर छोड़ करके। तो ऑल यहाँ पे क्लिक करके ओके करेंगे तो आप देखिए यहाँ पे ऑल का मतलब क्या है, बाय डिफ़ॉल्ट फार्मूला उठाया, फॉर्मेटिंग भी उठाई, लेकिन बॉर्डर नहीं लिया इस बार, क्योंकि हमने क्या लगाया था, ऑल एक्सेप्ट बॉर्डर, कि सब कुछ दो लेकिन बॉर्डर मत दो। ऐसे ही ऑप्शन है जैसे आपको सिर्फ कॉलम की विड्थ चाहिए तो इस कॉलम एफ कॉलम की जो विड्थ है वो यहाँ से पेस्ट हो जाएगी। आप देखिएगा इसका जे का साइज़ अभी कम है, लेकिन जैसे हम इसको ओके करेंगे तो एफ का साइज़ यहाँ आ जाएगा, क्योंकि हम क्या कह रहे हैं कि कॉलम की विड्थ को आप पेस्ट कर दो। तो ओके करेंगे तो ये देखिए जे का साइज़ बढ़ गया है, इसका जो साइज़ था वही इसका साइज़ कर दिया है इसने। ऐसे ही यहाँ पे ऑप्शंस हैं अलग-अलग तरह के। आपको फार्मूला और नंबर फॉर्मेट चाहिए, यानी नंबर जो लिखा है उसको किस फॉर्मेट में लिखा गया है, फॉन्ट उसका क्या है, साइज़ क्या है, वो फॉर्मेटिंग चाहिए और फार्मूला भी चाहिए, या फिर वैल्यू एंड नंबर फॉर्मेट चाहिए तो आप ओके कर देंगे जैसी आपको ज़रूरत है। तो यहाँ पे जो भी नंबर का फॉर्मेट रहा होगा, साइज़ रहा होगा वो, और वैल्यूज़, ये दोनों चीज़ें पेस्ट कर दी। इसके बाद चलते हैं ये ऑपरेशंस देखते हैं। ऑपरेशन में अभी तक नन लगा हुआ था, अब ये देखते हैं बाकी क्या है। यहाँ पे देखिए एक वैल्यू लिखी है टेन, हमने इसको कॉपी किया यहाँ से, और जहाँ पे वन हंड्रेड टेन लिखा हुआ है इस पे हम इसको पेस्ट करना चाहते हैं। तो अगर हम डायरेक्ट पेस्ट करेंगे तो एक सौ दस ओवरराइट हो जाएगा और इस पे दस आ जाएगा। लेकिन अगर हम Paste Special में जा कर के और यहाँ ऑपरेशन में ऐड सेलेक्ट कर लें तो ये क्या करेगा, एक सौ दस में दस को ऐड कर देगा, तो हमारा जो रिजल्ट बनेगा वो वन ट्वेंटी बन जाएगा। ऐसे ही यहाँ पे ऑपरेशंस हैं, आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं, आपको मल्टीप्लाई करना है, आपको सब्ट्रैक्ट करना है, आपको डिवाइड करना है, सेलेक्ट करके आपको ओके करना है। तो देखिए एक सौ दस को उसने दस से डिवाइड किया तो इलेवन आंसर आ गया डिवाइड करने पे। इसके बाद Paste Special में एक ऑप्शन है स्किप ब्लैंक का और फिर ट्रांसपोज है, तो आइए देखते हैं क्या है स्किप ब्लैंक। यहाँ पे हमने एक डेटा बनाया हुआ है और इसमें आप देखेंगे इस पूरे एरिया में तीन सेल ऐसी हैं जो ब्लैंक हैं, और यहाँ पे आप देखेंगे कि सारी सेल फिल्ड हैं। अब अगर आप इसको यहाँ से कॉपी करें और उसके बाद यहाँ कर्सर रख के इसके ऊपर पेस्ट करें, तो अगर आप नॉर्मल पेस्ट करेंगे तो आप देखेंगे कि ये जो ये इधर वाला डेटा था वो ओवरराइट हो जाता है और जो आप पेस्ट करते हैं वो उसकी जगह पे आ जाता है एज इट इज़. लेकिन यहाँ एक ऑप्शन है हमारे पास, हम स्किप ब्लैंक कर सकते हैं। स्किप ब्लैंक का मतलब क्या होता है कि आप सारा डेटा तो पेस्ट करो यहाँ पे, लेकिन जो ब्लैंक्स हैं उनको छोड़ दो। तो अगर आप ब्लैंक को स्किप कर देंगे तो उसकी जगह पे जो यहाँ वाला डेटा है वही बना रह जाएगा।
क्योंकि जब आप डायरेक्ट पेस्ट करते हैं तो यहाँ से ब्लैंक भी कॉपी होके पेस्ट हो जाता है, इसलिए यहाँ का डेटा चला जाता है। लेकिन हमने कहा यहाँ जो डेटा है उसको रहने दो, लेकिन जो ब्लैंक है तो उसको छोड़ दो, ब्लैंक को मत पेस्ट करो। तो ब्लैंक अगर नहीं रहेगा तो फिर उसकी जगह यहाँ जो डेटा पड़ा है वो बचा रह जाएगा। तो आप ओके करके देखिए, सारा डेटा यहाँ से पेस्ट हुआ और जहाँ जहाँ ब्लैंक था वहाँ पे पुरानी वैल्यू इस जगह की पड़ी हुई है। इसके अलावा हमारे पास ट्रांसपोज ऑप्शन है अगला, तो देखते हैं। शीट वन पे ये डेटा है, इसको आप सेलेक्ट करेंगे। दो तरीके से हम डेटा क्रिएट करते हैं, एक कि हम रो में सारी हेडिंग दे देते हैं जैसे यहाँ दिया हुआ है, और दूसरा हम कॉलम में सारी हेडिंग दे दें। तो रो वाइज या कॉलम वाइज डेटा है उसी को हम चेंज करते हैं, उसी को बोलते हैं ट्रांसपोज करना। जैसे हमने इसको कॉपी किया और यहाँ पे कर्सर रखा और हम इस डेटा को ट्रांसपोज कर दें, तो अभी ये जिस फॉर्मेट में है उसका ये जस्ट उल्टा हो जाएगा, यानी ट्रांसपोज पे ओके किया। तो अब देखेंगे आप यहाँ पे जो हेडिंग यहाँ रो में थी अब वो कॉलम में आ गई हैं, और जो डेटा कॉलम वाइज था वो रो वाइज सेट हो गया, ये देखिए यहाँ पे। तो इसी को बोलते हैं डेटा को ट्रांसपोज करना। इसके बाद Paste Special में लास्ट ऑप्शन है पेस्ट लिंक। वो क्या है, यहाँ पे एक डेटा लिख लेते हैं हम S P T triple nine. अब इसको आप कॉपी करिए यहाँ से और यहाँ पे पेस्ट करेंगे। तो अगर आप नॉर्मल पेस्ट करेंगे तो नॉर्मल इफेक्ट होगा, लेकिन अगर हम पेस्ट लिंक पे क्लिक करके पेस्ट करें तो होता क्या है कि इसका इसके साथ एक लिंक बन जाता है, यानी अगर आप यहाँ पे कोई चेंज करेंगे तो उसका चेंज यहाँ पे भी होता रहेगा। जैसे S P T triple nine को हमने यहाँ से हटा करके लिख दिया विकास सिंह, तो आप देखेंगे यहाँ पे भी चेंज हो जाएगा। जैसे आप कंटेंट में कुछ चेंजेस करेंगे, यहाँ पे हमने लिख दिया at the rate triple nine और एंटर करेंगे तो वो यहाँ पे भी ऐड हो जाएगा। तो ये डेटा जो है एक दूसरे से लिंक हो जाता है, इसी को हम लोग पेस्ट लिंक बोलते हैं। So guys that's all for this lecture. If you have any doubt और question then you can contact. Thanks for watching.